Hello Friends I am from Sip Sakti English Kochin Center presenting here a very important topic that is called Common Error अज हम बात कर रहे हैं बहुदी important topic that is called Common error when you face any kind of exam, when you face any exam competitive exam or normal exam on that you will get always a sentence आपको Queshanties मिली जाते हैं Common Error के, right? कभी-कभी जब हम कोई paragraph write करते हैं sentence write करते हैं and I hope that कि इसमें मुझे 10 में से 7 marks मिलेंगे मिलेंगे और फिर हम देखते हैं कि हमको कि बिल 3 number मिले हों, कि बिल 2 number मिले हों in that time we feel very soft and go in front of teacher and say that how did you cut my marks? आपने मेरे marks कैसे cut दिये? तो वो आपको बता रहे हो थी कि यहापन आपने कॉमा नहीं लगा है, यहापन आपने fully stop नहीं लगा है, यह लेटर आपका capital होना चाहिए, यहापने कॉमा नहीं लगा है, तो we feel very angry and we say to teachers also that's why. सर यह तो चोटी-चोटी errors है न सर, इसमें number काटने की किया जररत है, तो आज हम वही आपको बताने वाले हैं कि जब आप कोई भी paragraph write करते हैं, जब आप कोई shandes लिखते हैं, या जब भी आप किसी भासा में कुछ भी लिख रहे होते हैं, तो उस भासा के जतने rules होते हैं, the all rules of that language, we have to follow, हमको follow करना पड़ता है, यदि हम उस rule को follow नहीं करेंगे, तो वो हमारा गलत हो जाएगा, यहीं जो चोटी-चोटी गलतियां होते हैं, that is called common error, error में इस गलतियां common मितलब बहुत ही शाधारणशी, जो हमें दिखती नहीं, पर होती हैं, चले, जैसे पहला शुन्त हैं, because भी शहीं लगा है, news are good, अब यहाँ पर जो हमने news देखा, news में yes लगा हुआ था, यह, तो मुझे लगा कि plural है, but, but really, what is, यह तो news की spelling ही है, तो हम news में आर नहीं लगा सकते हैं, यह हमारा गलत है, तो आर नहीं भी किया होना चाहिए, यह जोना चाहिए, right, अब इस इ हो गया, I am happy, because news is good, right, है नो common error, बहुत ही छोडी से error थी, जो दिखने ही रही थी, ठी, okay, शेकें, least they could play games, इसमें बिल्कुल भी कुछ नहीं दिख रहा है, least है, they है, could है, play है, games है, बिल्कुल कुछ नहीं दिख रहा है, then I want to tell you, there is a rule, एक rule है, कि जब कभी भी आप least इस्तमा regular translation होगा, वो किसकी मदद से होना चाहिए, हमेशा, should की मदद से होना चाहिए, right, तो इसमें होचाहिए, least, least का मतलब होता है, कहीं ऐसा ना हो, क्या, कहीं ऐसा ना हो, तो कहीं ऐसा ना हो, कि वे game खेले, तो least, they, could बिल्कुल नहीं होगा, उसके जब काउन सा word होगा, should होगा right, तो इसके होचाहिए, least, they should play games, कहीं ऐसा ना हो, कि वे game खेले, could नहीं हो शकता, least के साथ के एर में क्या होता है, should होता है, यहाँ पर यह गलत है, है ना common error, बहुत ही छोटी सी, जो दिख तो नहीं रहे, पर है, next try, he was senior than his brother, वो आपने भाई से बढ़ा था, अब यहाँ प दिख नहीं रहे, right, तो जब आप degree पढ़ते हैं, तो degree में कर एक 10 से वारा वर्ट, counted होते हैं, जैसे कि senior, junior, interior, exterior, minor, major, prefer, preferable, जहाँ पर हम देन नहीं बलकि वहाँ पर हम टूस्त माल करते हैं, जहाँ पर देन नहीं होगा, बलकि इसके जड़े क्या होना चाहिए, तो होना च related to subject, related to helping book, related to main book, related to article, related to singular, plural and some other punctuation marks also, fine, now next is there, he saw there many sips, इसमें तो बिलकुल आपको दिखे गे नहीं, जैसे कि he है, c का second from saw भी है, मतलब उसने देखा, वहाँ, क्या, many sips, बिलकुल भी, कहीं पर लग नहीं रहे गलत हैं, पर है, कहाँ पर? यहाँ पर, because sheep एक ऐसा word है, जिसका plural बनाने के लिए आपको सीप्स लेखने की जरुएत नहीं होती, वह singular भी है, और plural भी, कैसे? यादि सीप वर्ड कहीं पर मिलता है, हम लेका है, आप सीप, तो यह आपका क्या होगा? सिंगलर होगा, और यादि कहीं पर सिर्फ सीप वर्ड लेखा है, तो यह हमेसा और हमेसा ऐसा वर्ड जो प्लूरल होता है, तो ही साधियर मैंनी सीप लिखने की जरुएत नहीं, सिर्फ क्या लिखेंगे हम? शीप लिखेंगे, तो हैना बिल्कुल कॉमन सीरर? मिस्स तोदे भी हा रीदि कॉमन अरूर, मिस्स वें यू बिल रीद नी लाइन नी पराग्राफ और एकॉदिन तो ग्रामर रूल, इफ और यू रिखेंगे, तो हमना सीर विखेंगे, इसुट नस्सवर कि व्राइन यू जरू ना ना करेखेंगे, दिवाल पराफ बिल्कुल रिखेंगे, इसका दिवाली है बिल्कुल कॉछ दिकुर है पर यह कुछ होते हैं रसी कि बाइपीपल हो गया, बाइग गवरमेंट ह गया बाई पलिश हो गया बाई शंबड़ी ऐसे जो ओते है उन्हें जब हम पैसे बोईश करते हैं तो बिल्कुल हटा देते हमकी यह दें, को तो जब आए इसके मering के बाई बिल्कुल नहीं लिपते हैं इसमें बिल्कुल दिखें, they attack, attack का second farm है, on my country, कहीं पर भी आपको error नहीं दिखेगी, but I want to tell you that this spot error बहुत ही common और रेटा हुआ होता है, हम attack की बाद कभी भी on नहीं लगाते, मतलब उसके बाद कोई preposition नहीं लगता, सिर्फ होगा they attacked my country, on तो बिल्कुल नहीं होगा, तो ये हमा common error, तो ऐसी ही बहुत सारी छोटी छोटी चीजे होती है, जब कभी common error, तो आप उन्हें point out करें, उन्हें modify करें, और sentence को फर्षे लिग दिए, right, then I hope that you have understood better, and friends I want to tell you that please subscribe my channel, so that I can send you next new video, ताके में बहुत सारी वीडियो आप तक शैन कर सकूं, thank you, nice.